ये अब बात करेंगे एक सकारात्मक खबर की। जी हाँ, छत्तीसगढ़ ने जेंडर इक्वलिटी में यानी लैंगिक समानता में देश में पहला स्थान हासिल किया है। यानी जहां पुरुष और महिला का जो अनुपात है वो देश में सबसे बेहतर है। इसके पीछे क्या कारण है? जागरूकता, सरकारी योजनाएं या कुछ और? इस पर Bansal News ने खास बातचीत की महिलाओं और ग्रामीण अंचल में काम करने वाली सामाजिक कार्यकर्ता इंदु साहू से।
छत्तीसगढ़ में जेंडर इक्वलिटी में नंबर वन आने के पीछे क्या वजह है, क्या यहाँ का ट्रेडिशन है, समाज है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता इंदु साहू जी हैं, जिनका एक अपना एनजीओ भी है, लगातार महिलाओं पर काम करती हैं, बच्चियों पर काम करती हैं। इंदु जी, नंबर वन छत्तीसगढ़ आया है जेंडर इक्वलिटी पर, इसके पीछे क्या रीज़न आप देखती हैं, क्या कोई बदलाव आ रहा है?
जी, बदलाव तो आ रहा है। जो सरकार की योजनाएं जो बन रही हैं, जिसमें वो सुनिश्चित करना चाहते हैं कि महिलाओं की भागीदारी कई चीज़ों में रहे, इसकी वजह से थोड़े बहुत बदलाव आ रहे हैं, लेकिन समाज को अपने आप में बदलने में बहुत समय लगेगा। दूसरा एक जो मैं सोचती हूँ कि अगर नंबर वन की अगर हम बात कर रहे हैं तो छत्तीसगढ़ एक ट्राइबल क्षेत्र है, सत्तर प्रतिशत जो है हम लोग ट्राइबल हमारा छत्तीसगढ़ है। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो ट्राइबल जो लोग होते हैं, जो जनजाति होती है, उसमें जो उनके अपनी जो सोच होती है उसमें वो जेंडर में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं करते हैं। तो एक कारण ये हो सकता है जो मैं मैंने बस्तर वगैरह के क्षेत्रों में अंदर जा जा के काम किया है तो मैंने देखा है कि वहाँ पे लड़के और लड़कियों में फ़र्क नहीं किया जाता है।
मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने ट्राइबल क्षेत्र की बात की, महिला वहाँ पर लीड रोल में होती हैं, लेकिन अर्बन एरिया, शहरी एरिया की बात करें, हम यहाँ भी देखते हैं छत्तीसगढ़ में महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा काम करती हैं, कमाती हैं, एक्टिव रहती हैं। क्या ये भी एक वजह है? क्या इसे भी बदलाव के तौर पर देखें?
महिलाएं छत्तीसगढ़ में ज़्यादा काम करती हैं, ये इससे मैं बिल्कुल इत्तेफाक रखती हूँ, लेकिन ये कहीं ना कहीं अपने इंटरेस्ट से ज़्यादा मजबूरी के तौर पे काम करती हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो पुरुष होते हैं वो काम नहीं करते हैं और अनवांटेडली जो जिम्मेदारी होती है घर को चलाने की वो महिला के ऊपर आ जाती है। तो ये जो डिसीजन मेकिंग की बात है, एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, महिलाएं कमा रही हैं, लेकिन क्या उस कमाए हुए पैसे को खर्च करने का अधिकार उसके पास है? सही एम्पावरमेंट तो ये है।
तो ये जेंडर इक्वलिटी में छत्तीसगढ़ ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, बहुत सारे रीज़न हैं। यहाँ के सत्तर प्रतिशत जो ट्राइबल हैं वो एक बड़ी वजह है, सरकारी योजनाएं बड़ी वजह हैं, लेकिन एक समाज में जो बड़े बदलाव की बात यहाँ पर आ रही है, महिलाएं महिलाएं जब डिसीजन मेकिंग भूमिका में आ पाएंगी तब इसे एक बड़े बदलाव के तौर पर यहाँ पर माना जाएगा। कैमरामैन योगेश के साथ अभिषेक शुक्ल, Bansal News.